श्री सदगुरु महाराज की जय। गुरु हरि चरण में प्रीति हो, युग काल क्या करे। कछुए की दृष्टि दृष्टि हो, जंजाल क्या करे। जगनाश का विश्वास हो, फिर आस क्या करे। दृढ़ भजन धन ही खास हो, फिर त्रास क्या करे। वैराग युत अभ्यास हो, निराश क्या करे। सत्संग गढ़ में वास हो, भव पास क्या करे। त्याग पंच पाप हो, फिर पाप क्या करे। शत बरत में दृढ़ आप हो, कोई शाप क्या करे। पूरे गुरु का संग हो, अनंग क्या करे। मैं ही जो अनुभव ज्ञान हो, अनुमान क्या करे। गुरु हरि चरण में प्रीति हो, युग काल क्या करे। कछुए के दृष्टि दृष्टि हो, जंजाल क्या करे। भावार्थ, परमात्मस्वरूप सद्गुरु के चरणों में यदि प्रेम हो जाए तो समय या काल क्या बिगाड़ सकता है। यदि कछुए की सी दृष्टि, जिसे वह अपनी सूरत के द्वारा ही अंडे सेती है, मिल जाए तो सांसारिक उलझन उसकी क्या हानि कर सकता है। यदि किसी को संसार की क्षण का ज्ञान हो जाए तो वह संसार की आशा क्यों करेगा? जिसे दृढ़ ध्यानाभ्यास रूप विशेष धन प्राप्त हो गया हो, उसे भय कैसा? जो वैराग्य संयुक्त होकर ध्यानाभ्यास करता हो, वह निराश क्यों होगा? जो सत्संग रूप किले में निवास करता हो, उसे संसारिक बंधन कैसे बांधेगा? जिसने झूठ, चोरी, नशा, हिंसा और व्यभिचार इन पंच पापों को त्याग दिया है तो उससे अन्य पाप कैसे होंगे? जो स्वयं सत्य धर्म का आचरण दृढ़ता पूर्वक करता हो, उसे किसी का शाप कैसे लग सकता है? Maharshi Mehi परमहंस जी महाराज कहते हैं कि जो तन मन से सच्चे गुरु की संगति में रहता है, उस पर कामदेव, काम वासना क्या प्रभाव डाल सकता है? जिसने परमात्मा का अनुभव ज्ञान प्राप्त कर लिया हो, उसके लिए अनुमान, बौद्धिक ज्ञान का क्या महत्व है? श्री सदगुरु महाराज की जय।